नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
चीन के हालात देख नए वेरिएंट से निपटने के लिए Jharkhand तैयार। चीन में मिले कोरोना वायरस के नए वेरिएंट बी एफ सात ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है। हालात इतने खराब हो गए हैं कि चीन के लोगों को अपने परिजनों के अंतिम संस्कार के लिए इंतजार करना पड़ रहा है। बता दें, इस भयावह स्थिति को देखते हुए भारत समेत कई देश अलर्ट हो गए हैं। केंद्र सरकार ने भी सभी राज्यों को अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं राज्य सरकार की ओर से अलर्ट जारी करने के बाद रिम्स प्रबंधन ने किसी भी प्रतिकूल परिस्थिति से निपटने के लिए तैयारी शुरू कर दी है। कोविड टास्क फोर्स को भी सक्रिय कर दिया गया है। तैयारी शुरू करने के साथ ही एक कोरोना संक्रमित मरीज ट्रामा सेंटर में भी भर्ती हुआ। वहीं मरीज जमशेदपुर का निवासी है। जांच के दौरान पॉजिटिव आने के बाद इसे आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया। बता दें, मरीज का जीनोम सीक्वेंसिंग टेस्टिंग के लिए भेजा गया है, जिसकी रिपोर्ट आठ से दस दिन में आएगी। इसके बाद ही पुष्टि हो सकेगी कि मरीज नए वेरिएंट का शिकार है या नहीं। नियोजन नीति पर सीएम ने कहा, जो युवा चाहेंगे वही होगा। नियोजन नीति रद्द किए जाने के बाद राज्य में पैदा हुई स्थिति के विरोध में राज्य भर के युवा बुधवार को सड़कों पर उतर आए। राज्य के अलग अलग जिलों से हजारों की संख्या में छात्र विधानसभा घेरने राजधानी पहुंच गए। हजारीबाग, गिरिडीह, रामगढ़, लोहरदगा, गढ़वा, dumka और रांची से हजारों की संख्या में युवाओं ने विधानसभा मार्च किया। हालांकि बड़ी संख्या में छात्रों को राजधानी में प्रवेश करने से पहले दूसरे जिला की सीमा पर ही रोक लिया गया। युवाओं की मांग राज्य में ठोस नियोजन नीति बनाने, लंबित नियुक्तियों को अविलंब भरने और उम्र सीमा में छूट देने की बात। वहीं सरकार का प्रयास था कि वर्ग तीन और चार में मूलवासियों और आदिवासियों को रोजगार मिले। रिम्स की बदहाली, बिजली धर्मांतरण समेत मुद्दे गरमाए। Jharkhand विधानसभा शीतकालीन सत्र का चौथा दिन भी हंगामे के साथ शुरू हुआ। विधानसभा की कार्रवाई शुरू होने से पहले बीजेपी के विधायक धरने पर बैठे। कांके से बीजेपी विधायक समरी लाल रिम्स की बदहाल व्यवस्था को लेकर विधानसभा के बाहर धरने पर बैठ गए थे, लेकिन जब प्रश्नकाल शुरू हुआ तो अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने उन्हें सम्मान सदन में बुलाने का आग्रह किया। बता दें, रिम्स की बदहाली के अलावा धर्मांतरण समेत बिजली संकट का मुद्दा भी सदन में गरमाया। इस दौरान बीजेपी विधायकों ने सत्ता पक्ष के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बीजेपी विधायक अनंत ओझा ने Jharkhand में हो रहे धर्मांतरण का मामला उठाया, तो वहीं विधायक दीपक बिरुआ ने Jharkhand के स्कूली बच्चों से जुड़े मामले को प्रमुखता से उठाया, जिस पर विधायक चंपई सोरेन ने जल्द उचित कार्रवाई करने का भरोसा दिया है। पश्चिमी सिंहभूम में दो ट्रेलरों में भिड़ंत से आग लगने से दोनों ड्राइवर की मौत। पश्चिमी सिंहभूम में दो ट्रेलरों की भिड़ंत से आग लग गई। इसमें दोनों ट्रेलरों के ड्राइवरों की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि जयतगढ़ एनएच के कुइंडा के पास दो ट्रेलरों की आमने सामने भिड़ंत में दोनों ट्रेलरों में आग लग गई। इस दौरान दोनों चालकों की मौत मौके पर ही हो गई। ये घटना बारह बजे के आसपास की है। ट्रेलर चालक की पहचान चतरा निवासी राम टहल यादव व नवादा निवासी फंटूस के रूप में की गई है।
लातेहार से 10 लाख का इनामी जोनल कमांडर मुनेश्वर अरेस्ट। Jharkhand में नक्सलियों के खिलाफ पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। लातेहार पुलिस ने 10 लाख के इनामी जोनल कमांडर मुनेश्वर गांधी को गिरफ्तार कर लिया है। इसके पास से तिरपन हजार रुपये नकद भी बरामद किए गए। Ranchi, गुमला, लोहरदगा समेत कई जिलों में इसके खिलाफ मामले दर्ज हैं। पुलिस अधिकारी ने जानकारी दी है कि इक्कीस दिसंबर को पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि लातेहार जिले के चंदवा थाना क्षेत्र के हेसला बांझी टोला में माओवादी रविंद्र गांझू अपने दस्ते के साथ छिपा हुआ है। इसी सूचना पर छापेमारी टीम का गठन किया गया और मुनेश्वर गांधी को धर दबोचा गया है। Ranchi में जोनल स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल शुरू। Ranchi खेल निदेशालय के तत्वाधान में तीन दिवसीय जोनल स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण कप फुटबॉल बुधवार को बिरसा फुटबॉल स्टेडियम मोराबादी में शुरू हुई। पहले दिन के उद्घाटन मैच पुरुष में रामगढ़ ने लोहरदगा को दो एक से हराया। इससे पूर्व उप विकास आयुक्त दिनेश कुमार यादव व खेल निदेशालय के अपर सचिव देवशंकर दास ने दीप प्रज्वलित कर प्रतियोगिता का उद्घाटन किया। बता दें, प्रतियोगिता का स्वागत भाषण आयोजित सचिव सह जिला खेल पदाधिकारी Ranchi संजीत कुमार ने दिया है। कंप्यूटर ऑपरेटर को सरकार नियमित करे हाईकोर्ट। Jharkhand हाईकोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में राज्य में 10 साल से अधिक समय से कंप्यूटर ऑपरेटर सहित अन्य पदों पर कार्यरत संविदा कर्मियों को नियमित करने का आदेश दिया गया। अदालत ने अपने आदेश में कहा है कि राज्य सरकार सिर्फ संविदा पर ही लोगों की नियुक्ति कर रही है। ऐसे में उमा देवी के मामले में सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार 10 साल से अधिक समय से काम करने वाले सभी संविदा कर्मियों को नियमित करना होगा। अदालत ने कहा है कि अब बहुत हो गया संविदा पर नियुक्ति, राज्य सरकार को अब नियमित नियुक्ति ही करनी होगी और जो लोग पहले से संविदा पर कार्यरत हैं उन्हें राज्य सरकार तत्काल नियमित करे। सोलह माह से पीडीएस दुकानदारों को नहीं मिला कमीशन। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के चौथे दिन सदन में आजसू विधायक लंबोदर महतो ने सवाल किया है कि राज्य के जन वितरण प्रणाली के दुकानदारों को सोलह महीने से कमीशन की राशि का भुगतान नहीं किया गया, जिसके कारण उनके समक्ष आर्थिक संकट उत्पन्न हो गया है। उन्होंने सरकार से शीघ्र कमीशन भुगतान करने की मांग की। इसके जवाब में प्रभारी मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत लाभुकों को एक रुपये प्रति किलो की दर से जन वितरण प्रणाली की दुकानों से खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है। डीलरों को यह एक रुपये कमीशन के रूप में जाता है। इस योजना में डीलर का कोई कमीशन बकाया नहीं है। ईडी का दावा, पंकज ने लोगों को सड़क जाम करने के लिए उकसाया। बरहड़वा टोल केस की जांच के बाद ईडी ने हाई कोर्ट में जो हलफनामा दायर किया है उसमें कई सनसनीखेज खुलासे किए गए। ईडी के मुताबिक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा से पूछताछ शुरू होने और उनकी गिरफ्तारी के बाद एजेंसी की जासूसी करने की कोशिश की गई। पंकज मिश्रा के जेल में रहते उनसे सिविल कोर्ट के एक वकील के मिलने और यहां पता करने का टास्क दिया गया कि ईडी ने अब तक पंकज से क्या क्या पूछताछ की है। साथ ही पंकज मिश्रा ने ईडी को कौन कौन सी जानकारी दी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिट्टू ने भी यह सारा इंतजाम करने के लिए महाधिवक्ता को कहा था।
और यह सारी बातचीत मोबाइल के जरिए हुई। बता दें, अभिषेक प्रसाद के कहने पर रांची सिविल कोर्ट के एक अधिवक्ता प्रदीप चंद्रा को इस काम पर लगाया गया। अतिक्रमण से नदियों का अस्तित्व खतरे में, भानु प्रताप। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के चौथे दिन सदन में भाजपा के विधायक भानु प्रताप शाही ने कहा है कि अतिक्रमण के कारण राज्य की अधिकांश नदियां का अस्तित्व खतरे में है। सिर्फ गढ़वा जिला के भवनाथपुर विधानसभा क्षेत्र में कई ऐसे जल स्रोत हैं जैसे पांडा नदी, डोमनी नदी, धोबनी नदी समेत आधे दर्जन से ज़्यादा नदियों का अस्तित्व खतरे में है। नदियों को बचाने के लिए राज्य स्तरीय और जिला स्तरीय कमेटी बनाई जाए, साथ ही प्रत्येक जिले में जल संरक्षण के लिए नीति बने। धनबाद के सभी स्कूलों में कक्षा का संचालन नौ बजे से। धनबाद में कपकपाती ठंड को देखते हुए डीसी संदीप सिंह ने जिले के सभी निजी एवं गैर सरकारी विद्यालयों को सुबह नौ बजे से चलाने का आदेश दिया। छात्रों की उपस्थिति का समय अब सुबह आठ बजकर पचपन मिनट से पहले नहीं होगा। यह आदेश तत्काल लागू कर दिया गया है, जो 28 फरवरी 2023 तक लागू रहेगा। उन्होंने कहा है कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देश पर विगत 16 दिसंबर से सभी सरकारी विद्यालयों में कक्षा का संचालन सुबह नौ बजे से किया जा रहा है। हालांकि गैर सरकारी स्कूल इस नियम का पालन नहीं कर रहे थे, इसलिए आज नया आदेश जारी किया गया। उन्होंने बताया है कि 28 फरवरी के बाद निजी विद्यालय के प्रबंधन समय सीमा में परिवर्तन कर सकेंगे। अंकिता हत्याकांड मामले में 28 लोगों की गवाही पूरी। पेट्रोल से जिंदा जला दी गई dumka की नाबालिग छात्रा की हत्या मामले में 28 लोगों की गवाही पूरी हो चुकी है। पेट्रोल कांड की सुनवाई अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह विशेष न्यायालय रमेश चंद्र की अदालत में चल रही है। इस घटना से जुड़ी पुलिस कर्मियों, एफएसएल की टीम एवं एसआईटी टीम के सदस्यों की गवाही होनी है। चार्जशीट में पुलिस ने 26 लोगों को गवाह बनाया था। यह घटना 23 अगस्त को dumka के जरुआडीह मोहल्ले में हुई थी। बता दें, आरोपी शाहरुख हुसैन एवं नईम उर्फ छोटू खान ने छात्रा को खिड़की से पेट्रोल छिड़क कर जला दिया था, जिससे उसकी 27 अगस्त को रांची रिम्स में इलाज के दौरान मौत हो गई थी। धन्यवाद।